रांची में होई योती हत्यकान मामले की गुथी परत दर परत अब सुलस्ती जा रही है जो मिर्तिका है उसकी मा से न्यूज 11 भारत के सन्वादाता इमरान ने खास बातचीत की है आपको सुनवाते हैं रांची के और मांजे थाना छेत्र में एक सिरकटी लास बरामत की गई रांची पुलीस ने सकांड की तप्तिश जब शुरूप की तो सबसे पहली जो गुत्ती रांची पुलीस को सुल्जानी थी कि जिस योती की सव बरामत की गई है वो है कौन और कहा की रहनी वाले जैसे जैसे इस केस के अनुशन धान को आगे बढ़ाया गया एक परिवार के संपर्क से की गई परिवार से सब संपर्क की आ गया तब पता चला कि चन्हों चटवल की रहने वाली सुफिया नावक एक जो की पिछले कई महनों से घर से गायब थी उसकी पहचान उसकी माने की थी उसकी माने पैर पे जलेवे निशान के सहरे अपनी बेटी की पहचान की थी बेटी की पहचान क्यों नहीं कर पाद जिस बच्चे को माने बच्पन से पाला पोसा उसके एक चीज को वो जानती थी इसलिए पैर में जलने की पहचान से ही उसकी पहचान की गए क्या यह सही है ना कि जलने की पहचान से उनकी पहचान की जब पैर में जलाल था उससे पहचान हम लेकिन सीर नहीं था इसलिए हम मतलब अथी नहीं किये थे और आगे का बोले अब हम बिलाल कौन है बिलाल कॉन है बोल रहा है करेगा कोई नहीं हो अ quase पूरी घटना के बासे अप माहे आपने बेटी को बच्पन से पाला पोसा ख क्मार डिया गया चाहती है क्माहने के लिए आपने बेटी के लिए कहा इंसाफ होना चाहिए सब से कढ़स कढ़सा होना जाहिए आप इससा हो जाए उन यह क्या शो कि दुनीटि प्वेटाइन के साथतर क्वाइब आप पिर बडी मॉंगा पुलैस्सेट ऋनकारी मिल रहीigue पर किया जानकारी मिल रहें पर sü Ubραil अब हटाइए हम मां है जो कि यहां पर पहुंची है अपनी घर पर मौजूद है इसी मां अपनी बेटी के एक जेलेवे निशान से पहचान किया उसके बाद राजी पुलिस ने इस पुरी गुठी को सुल जाया है कहिने कहीं समक्मा की दर्द को भी आप समझ सकते हैं कि इस ब बड़ी शजा दिलाया जाए वहीं उसके बाड़ी को परिवार को सुपुर्थ कराया जाए ताकि मिटी मंजिल का जो प्रमप्रा है जो प्रिती रिवाज है उसे की जा सके कैमरा परसार नहिमंद के साथ मौहमद इमनान नियूज 11 राची